Hello everyone, you are welcome back to class. आज हम बात करने वाले हैं विद्यालय प्रबंधन एवं प्रशासन में प्रधानाध्यापक और शिक्षक की भूमिका, role of headmaster and teacher in school management and administration. विद्यालय प्रबंध प्रबंधन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले विद्यालय शब्द स्वयं में अपने अर्थ को व्यक्त कर रहा है। विद्यालय अर्थात विद्या का घर, ठीक है। तो एक प्लेस ऐसा जहाँ पर कि हम विद्या लेने जाते हैं, एजुकेशन लेने जाते हैं। तो ये एक जो इस शब्द का, विद्यालय शब्द का ये अर्थ है, ये मोस्ट ऑफ लोगों को पता है, हम लोग इसे जानते हैं कि आलय जो शब्द है उसे घर के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। अब विद्यालय वह स्थान है जहाँ विद्यार्थी अपने घर से दूर जाकर एक निश्चित स्थान पर कुशल अध्यापकों के निर्देशन के साम में सामूहिक रूप से औपचारिक शिक्षा ग्रहण करता है। आगे चलते हैं तो इस जो परिभाषा है उसमें अगर हम इसको टेक आउट करें तो या कीवर्ड्स निकालें तो कीवर्ड्स में ये एक संस्था है और यहाँ विद्यार्थी होना और अध्यापक होना सिर्फ विद्यार्थियों के होने या अध्यापकों को होने से नहीं इसे हम विद्यालय कहेंगे, या विद्यार्थी भी होने चाहिए और अध्यापक भी होने चाहिए। अध्ययन और अध्यापन इसका क्या है, मेन कार्य है। और हम कह सकते हैं कि जो संस्था की संस्था है उसमें प्रबंधन की आवश्यकता अनिवार्य रूप से पड़ती है। तो इसी प्रबंधन शब्द को हम समझेंगे। प्रबंधन शब्द का अर्थ है व्यवस्था करना, विद्यालय में प्रबंधन में अध्ययन, अध्यापन तथा विद्यालय संचालन में संबंध समस्त प्रकार की व्यवस्था सम्मिलित होती है। अब आप लोगों के दिमाग में कई बार डाउट आता होगा कि कुछ तो सीधे सीधे फैक्ट वाइज टॉपिक्स हैं आप लोगों के पास में कि बस उनको facts पढ़िए, उनको याद कीजिए और डन। लेकिन कुछ इस तरह के टॉपिक्स हैं जिनको कि डिटेल में पढ़ना जरूरी है और एक अंडरस्टैंडिंग होनी जरूरी है, क्योंकि जब इसी से क्वेश्चन बनते हैं। अभी तो ये जैसे होता है ना कि प्रधानाचार्य के कार्य, अरे इजी लग रहा है, ठीक है, टॉपिक बहुत इजी लग रहे हैं, लेकिन जब इनसे क्वेश्चन बनते हैं तो फिर वही क्वेश्चन टफ हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास एक टेक्निकल जो वोकेबलरी होती है, शब्दकोश होता है, वो नहीं होता है, जिसकी वजह से हम जो क्वेश्चन हमारे पास आते हैं उनको हम एनालाइज नहीं कर पाते अच्छे से। तो एक बार आपको एक या दो बार ही पढ़ना है, है तो इजी टॉपिक, लेकिन एक दो बार इसको अच्छे से रीडिंग जरूर कर लेनी है। विद्यालय सहित किसी भी प्रकार के प्रबंधन में मानवीय क्षमताओं का उपयोग अनिवार्य रूप से किया जाएगा और मानवीय क्षमताओं का उपयोग किए बिना हम विद्यालय और अन्य किसी संस्था का संचालन नहीं कर सकते। मीन्स हमें क्या चाहिए, वहाँ पे ह्यूमन रिसोर्सेज चाहिए ही चाहिए। और विद्यालय क्या है, ज्ञान और शिक्षा का मंदिर इसको कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पे दक्ष शिक्षक होने चाहिए। तो अब ये कुछ टर्म है आपके, जैसे दक्ष शिक्षक होने चाहिए, जो स्किल्ड teachers हैं वो होने चाहिए वहाँ पे, और जो विद्यार्थी है उनके सर्वांगीण विकास पर काम किया जाना चाहिए, दक्ष शिक्षक होने चाहिए, ठीक है। और उनको वास्तविक जीवन की कठिनाइयों का सामना करना भी सिखाया जाए, उनकी क्षमता उनको क्या की जाए, प्रदान की जाए। तो ये सारे काम क्या है, विद्यालय के हैं। शिक्षा के बदले बदलते हुए स्वरूप को ध्यान में रखते हुए जो पठन पाठन का कार्य है उसको भी क्रिया, उसके ही अनुरूप उसमें क्या किया जाना चाहिए, चेंज हुआ, हो जाना चाहिए और ये विद्यालय की ज़िम्मेदारी बनती है। तो यहाँ पर आप लोग समझ रहे होंगे कि विद्यालय की कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, वो हम धीरे धीरे उन्हें समझेंगे और फिर प्रधानाचार्य या शिक्षक की क्या उसमें एक काम होता है उसको हम समझेंगे, ठीक है। और ये विद्यालय में प्रत्येक जो कार्यरत व्यक्ति है ये उन चीज़ों को समझे और जो मुख्य उद्देश्य है, ठीक है, वो उसको भी हम समझे कि school में क्या होते हैं। अब शिक्षक, प्रधान शिक्षक जिसे हम क्या कहते हैं, प्रधानाध्यापक भी कहते हैं, इसमें सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि जो प्रधानाचार्य होता है वो सबसे टॉप में होते हैं और वो ही क्या करते हैं, प्रधानाचार्य की ही भूमिका होती है। और जो भी संस्थागत जो हम कहें फेल्योर होता है वो हमेशा ऊपर से नीचे को फेल होती है। कोई भी संस्था होगी वो ऊपर से नीचे को फेल होती है। इस बात को समझिए कि अगर किसी भी लेवल को हम देखें तो जो सबसे टॉप लेवल होगा, अगर वो आ, मतलब काम का नहीं होगा तो पूरी संस्था काम की नहीं होगी, ठीक है। अगर आप आप सोचोगे कि कोई संस्था को हम नीचे से ऊपर को सुधारने की कोशिश करेंगे तो वो संस्था नहीं सुधरती। आप सोचेंगे जो सबसे लो लेवल पे है, ठीक है, सपोज चलिए school की बात करें हम तो फोर्थ क्लास से शुरू कर सकते हैं, तो यहाँ पे क्या है, हम यहाँ से सुधारने का प्रयास करेंगे तो नहीं सुधरती है संस्था। तो संस्थाओं के बारे में ये एक थंब रूल है कि वो क्या होगा, टॉप लेवल से ही आप किसी संस्था को सुधार सकते हैं। कहने का मतलब ये है जो लीडर है संस्था का, वहाँ से ही शुरुआत करनी पड़ती है अगर आपको संस्था को सुधारना है। तो यहाँ पे विद्यालय भी एक संस्था है और यहाँ पे अगर हम प्रबंधन की बात करें तो वहाँ पे प्रधानाध्यापक की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है और उन्हीं को क्या करना है, सबसे पहले शुरुआत करनी होती है किसी भी काम के। अब जैसे हम बात करें कि शिक्षक एक मार्गदर्शक भी है और एक पथ प्रदर्शक भी है। अब देखिए जो आ, हम प्रधानाध्यापक की भूमिका को समझ रहे हैं और उसमें हमें शिक्षक को भी समझना जरूरी है, क्योंकि प्रधानाध्यापक भी अपने आप में क्या होते हैं, एक शिक्षक का काम उन्हें भी करना है और शिक्षक के पर्सपेक्टिव को जब तक प्रधानाध्यापक नहीं समझेंगे तब तक वो school का प्रबंधन अच्छे से नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो शिक्षक एक मार्गदर्शक है और पथ प्रदर्शक भी है और उन्हें क्या करना है, एक उचित मार्गदर्शन देना है। कृत्रिम परिस्थितियाँ भी क्रिएट करनी होती हैं, मीन्स हमें कुछ आर्टिफिशियल परिस्थितियाँ क्रिएट करनी होती हैं school को समझाने के लिए, बच्चों को सही गाइडेंस के लिए।
आगे चलते हैं। और यहाँ पे जैसा मैंने कहा कि प्रधान होने के नाते उसका कार्य क्या हो जाता है, प्रधानाध्यापक का कार्य थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो कुछ कीवर्ड्स हैं जिनको हम लेके चल रहे हैं और उन कीवर्ड्स को अगर आप थोड़ा बहुत समझ लेंगे या उन वर्ड्स को माइंड में रखते हैं तो आप अच्छे से क्या कर सकते हैं, अपना जो पेपर है उस, उसमें चीज़ों को एनालाइज कर पाएँगे। विद्यालय प्रबंधन और प्रशासन में अब आती है बात प्रधानाध्यापक की भूमिका। जैसा कि मैंने कहा कि प्रधानाध्यापक एक शिक्षक तो होता ही है, जो अभी मैंने आप लोगों को बात बताई कि शिक्षक भी वह होता है, साथ में विद्यालय का संचालक भी होता है, शिक्षकों का मुखिया होता है, नेता भी होता है, निर्देशक भी होता है। मीन्स ये सारे काम किसके हैं? प्रधानाचार्य के हैं। और इवन बच्चों के नहीं, शिक्षकों को भी क्या करना होता है, उन्हें गाइड करना होता है। और जो प्रधानाध्यापक है उनकी भूमिका क्या है कि जो निर्देशक की भूमिका होती है वही होती है। अगर हम एक मूवी की बात करें तो जो डायरेक्टर है वो क्या है, school का जो डायरेक्टर है वो कौन है, प्रधानाध्यापक ही है। अब कुछ विचार हैं, अगर हम बोलें कि जो घड़ी की मुख्य स्प्रिंग, मशीन का मुख्य पहिया या भाप के इंजन का, भाप जहाज का इंजन होता है, उसी प्रकार school के हेडमास्टर होता है। मीन्स इतनी इंपॉर्टेंस प्रिंसिपल की है। जो S T O Jaswant Singh ji हैं, उन्होंने, उनका विचार है कि हेडमास्टर school का प्रिंसिपल शिक्षा प्रणाली की धुरी होते हैं, मीन्स उनका मेन पॉइंट होते हैं जिस पर कि पूरा सिस्टम घूमेगा। इसके, उसके प्रभाव और शिक्षा नेता होने की योग्यता और निपुणता पर ही school की सफलता निर्भर करती है। और ये बहुत ही मीन्स हम कहें कि इम्पोर्टेंट बात है, प्रधानाचार्य जितने कुशल होंगे उतने अच्छे से क्या होता है, school चल पाता है। यह सलाहकार बोर्ड, शिक्षा बोर्ड के अनुसार कोई भी शिक्षा सुधार स्कीम तब तक आवश्यक परिणाम नहीं दे सकती जबकि उसको दूरदर्शिता और निपुणता से लागू ना किया जाए। और लागू कौन करेंगे? लागू करने का सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो प्रिंसिपलशिप है। अब देखते हैं प्रधानाध्यापक की भूमिका केंद्रीय होती है, ये तो हम लोग समझ चुके हैं। तो देखिए प्रधानाध्यापक के जो कार्य हैं इनको आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। ये मीन्स यहाँ आपका ये जिस्ट है या हम कहें संक्षेप में है। एक शिक्षक के रूप में वो कार्य करते हैं, नियोजक के रूप में कार्य करते हैं, पर्यवेक्षण का काम भी उन्हीं को करना होता है, ठीक है। तो तो करना है, संगठन का कार्य करना है, मानवीय संबंधों की स्थापना भी करनी होती है। इस चीज को हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। प्रिंसिपल का ही दायित्व तो होता है कि मानवीय संबंधों की भी स्थापना, अगर ये चीज़ें गड़बड़ा गई school में तो ये सारी चीज़ें मीन्स प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है। निर्देशन का कार्य उन्हें करना होता है, मूल्यांकन के कार्य में, अनुशासन स्थापना में, निर्णय लेने में और आर्थिकी प्रबंधन में। ये इतने काम ये आ, आपको याद रखने कि ये किसके हैं, प्रिंसिपल के हैं, ठीक है। ये इतने काम आप लोगों को शॉर्ट में याद रख लेने हैं। अब शिक्षक के रूप में प्रधानाध्यापक के क्या क्या कार्य होने चाहिए। सो सपोज़ कीजिए कि एक आदर्श शिक्षक का उदाहरण अन्य शिक्षकों के समक्ष प्रस्तुत करना चाहिए। मीन्स जब प्रिंसिपल को भी क्या किए जाते हैं, कुछ पीरियड दिए जाते हैं पढ़ाने को, जिससे कि वो खुद को एक स्टैब्लिश कर पाए एक आदर्श शिक्षक के रूप में। और क्योंकि उन्हें क्या करना है, अपने जो वे ऑफ़ teaching है और बाकी चीज़ें हैं, अपनी पर्सनैलिटी से वो teacher को भी क्या कर सकते हैं मोटिवेट कर सकते हैं, उनके लिए एक गाइड का काम कर सकते हैं। तो ये हम देख, देखते हैं कि उन्हें शिक्षण कार्य के लिए तत्पर रहना चाहिए, मीन्स उन्हें शिक्षण कार्य करना ही चाहिए। वैसे तो आप लोगों ने देखा होगा कि गवर्नमेंट सेक्टर में भी क्या होता है, प्रिंसिपल के लिए भी क्या होते हैं, दो पीरियड दिए जाते हैं पढ़ाने के लिए। उसका रीज़न ही ये है, नियोजक के रूप में जो एक तरह से हमें नियोजन करना है और प्लानिंग करनी है, ठीक है। तो प्लानिंग क्या है, संस्थान का एक हम कह सकते हैं एक अभिन्न अंग है और उन्हें प्लानिंग करनी होती है। अब यहाँ पे जो प्लानिंग है उसके बारे में देखते हैं। विद्यालय में जो हमारे पास संस्था संसाधन है, रिसोर्सेज हैं, उनको आ, उनकी उपलब्धता का ध्यान रखना, प्रवेश संबंधी नियमावली प्रक्रिया की रूपरेखा तैयार करना, विद्यालय की आवश्यकता अनुसार पाठ्य निर्धारण कर, पाठ्यक्रम निर्धारण करना और आधार पर पुस्तकों का चयन करना। अब ये तो ये वाला जो पार्ट है ये तो गवर्नमेंट ऑलरेडी करके देती है गवर्नमेंट सेक्टर में खासकर। विद्यालय में खेलकूद और अन्य पाठ्य सहगामी क्रियाओं का आयोजन संचालन करना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कई स्कूल्स में ये सारी चीज़ें मेंटेन नहीं हो पाती हैं, तो ये फेलियर है एज ए प्रिंसिपल, एक प्रिंसिपल फेल माना जाएगा। जबकि वो क्या है, विद्यालय में इन चीज़ों को भी एक्स्ट्रा करिकुलर को मतलब ठीक से ना संचालित कर पाए। शिक्षकों का चयन करना और उनके मध्य कार्य का विभाजन, उचित विभाजन करना प्राइवेट सेक्टर के लिए ठीक है, लेकिन चयन करना अब प्रधानाचार्य का क्या है। बट हाँ, क्लास के लिए चयन करना या कई बार इस तरह की सिचुएशन होती है कि कौन से शिक्षक को कौन सी चीज़ें देनी है, आ, कौन सा सब्जेक्ट मैटर देना है, वो भी चयन में ही आएगा, ठीक है। पाठ्यक्रम के अनुसार सभी कक्षाओं को प्रभावी रूप से शिक्षण कार्य का जो है उसमें उसको संपन्न किया जाए। परीक्षण एवं मूल्यांकन आयोजित करना, उसकी सारणी तैयार करना, ये भी प्रिंसिपल के का ही दायित्व तो है। और शैक्षिक और अन्य गतिविधियों को उचित और सुनियोजित रूप से पूर्ण कराने हेतु विद्यालय को वार्षिक कैलेंडर भी तैयार करना, ये भी क्या है, प्रिंसिपल का ही दायित्व है। अब पर्यवेक्षक के रूप में कैसे पर्यवेक्षण किया जाए, मॉनिटरिंग की जाए school की, और ये बहुत ही, अगर हमें सफल संचालन करना है school का तो बहुत ही ज़रूरी काम है और समय समय निश्चित समय पर उसे पर्यवेक्षण भी करना होता है। पर्यवेक्षक के रूप में निम्नलिखित कार्य करने होते हैं। तो इसमें जो शिक्षण कार्य का पर्यवेक्षण है कि शिक्षण कार्य की क्या गुणवत्ता है आप लोग देख सकते हैं, और क्या जो teacher हैं वो प्रॉपर तरीके से पढ़ा रहे हैं और परामर्श और मार्गदर्शन करना भी क्या है, शिक्षकों का मार्गदर्शन करना भी क्या है, परामर्श देना शिक्षकों को भी, ये भी प्रधानाचार्य की ही क्या है, एक ड्यूटी है। और ये सिर्फ़ शिक्षण कार्य तक सीमित नहीं रह सकते, जबकि उन्हें क्या करना है, कार्यालय संबंधित। तो देखिए, प्रधानाचार्य का एक तो शिक्षण तो है ही, ठीक है, शिक्षण पर तो है ही, साथ में उन्हें कार्यालय भी, कार्यालय की भी बड़ी ज़िम्मेदारी होती है और उसके बाद में जो आर्थिक होते हैं उसकी ज़िम्मेदारी भी होती है, ठीक है। और इसी के साथ में उनको निर्देशन करना है हर जगह का, इन तीनों लेवल पे उन्हें निर्देशन करना है, पर्यवेक्षण भी करना है, ठीक है, उसका सुपरविजन भी करना है उनको। इसके अतिरिक्त जो खेल कूद जैसा मैंने कहा, और उसके अलावा अगर हम कहें जैसे कि सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, अगर किसी school में सांस्कृतिक कार्यक्रम नहीं हो रहे, खेल कूद नहीं हो रहे, कुछ सामाजिक सांस्कृतिक जो प्रोग्राम्स होते हैं नहीं हो रहे, तो इसका मतलब principal as a principal he the person is failed, ठीक है। तो he has to take care of everything in class because we are talking about the holistic development of a student. वो student का एक होलिस्टिक जो डेवलपमेंट है ना, उसकी हम बात कर रहे होते हैं, और वहाँ पे जो लीडर है वो कौन है? लीडर है आपका प्रिंसिपल। अब जो लीडर है वही अगर इन चीज़ों को इग्नोर करता है तो इसका मतलब as a leader he is failing. तो हमें ये चीज़ें ध्यान रखनी है एज अ प्रिंसिपल। और जब हम अपना एग्जाम के पर्पस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमें ये सारी चीज़ें ब्रेन में होनी चाहिए कि हाँ ये चीज़ें किसकी जिम्मेदारी है। अब क्वेश्चन आ जाएगा आपका कि school में जो सांस्कृतिक जिम्मेदारियाँ होती हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रम की जिम्मेदारियाँ होती हैं, वो किसकी होती हैं? शिक्षक की, बच्चों की, पीटी teacher की या प्रधानाचार्य की। तो अब कई बार दिमाग में आ जाता है कि यार, या आ जाए कि इसमें एक ऑप्शन हो आपका कि all of the above means सभी की, तो हमें ऐसा लगेगा कि सभी की जिम्मेदारी है, ठीक है। लेकिन क्या है, आपको ये पर्टिकुलर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जा रहा है तो ये आपका प्रधानाचार्य होगा आंसर। तो इस तरह से हमें अपना जो सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको एनालाइज करके तभी हमें क्या करने होते हैं, आंसर करने होते हैं। इसीलिए कह रहा हूँ कि ये टॉपिक लगते तो क्या है, इजी है, लेकिन कई बार जब वहाँ पे हमारा, जब हम थोड़ा बहुत प्रेशर में होते हैं एग्जाम में, तो वहाँ पे दिमाग काम करना थोड़ा सा बंद कर देता है और फिर ये सारी चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत करती हैं। इसलिए एक बार थोड़ा सा अगर आप एक दो बार रीड कर लेंगे इसको तो बहुत टफ भी नहीं है और बहुत ज़्यादा ईजी भी नहीं है। इसके अलावा चल अचल संपत्ति की देखरेख और उसका पर्यवेक्षण करना, मीन्स कहने का मतलब है जो रूम्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, उनकी देखभाल करना भी मतलब उनके बारे में डिसीजन भी प्रधानाध्यापक ही लेता है और उनका उनका जो पर्यवेक्षण है वो भी प्रधानाध्यापक को ही करना है।
अब एज ए लीडर जो प्रिंसिपल हैं, प्रधानाध्यापक हैं, उनकी क्या भूमिका होती है? और सभी कामों का तो वो अभिन्न अंग तो है ही प्रधानाध्यापक। और ये उन्हें आ, वो एक तरह से मुखिया का काम तो कर ही रहे हैं और नेता नेता की भूमिका में है ये बात हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। तो चाहे वो गतिविधि जो नेता हैं हमारे या हमारे जो लीडर हैं जिन्हें हमको लीड करना है वहाँ शिक्षण हो या कोई भी पाठ्य सहगामी गतिविधि हो उसमें उन्हें नेतृत्व करना है और उसे कुशलता के साथ करना है। ये प्रधानाध्यापक की का ही काम है। अब संगठन में प्रधानाध्यापक की भूमिका पर हम बात करेंगे कि संगठन में अगर हम देखें कि उनकी क्या भूमिका है तो प्रधानाध्यापक को यह सुनिश्चित करना आवश्यक होता है कि चाहे वह स्थूल मतलब स्थूल का मतलब क्या होता है कि दिखने वाली चीज़ें हैं, ठीक है, जो विजिबल चीज़ें हैं, उन चीज़ों को और मानव संसाधन जो हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज हैं उन दोनों चीज़ों का ध्यान रखना किसका काम है? प्रिंसिपल का काम है। मीन्स दोनों, चाहे वो अब जो विजिबल मीन्स बिल्डिंग वगैरह हैं, लेकिन मानव संसाधन जो है वो उनका भी एक अच्छे तरीके से उनको उपयोग कैसे किया जाए, उसका दायित्व तो किसका है? प्रिंसिपल का होता है। और सभी कर्मचारी शिक्षकों के मध्य जो सामंजस्य बिठाने का काम है, वो भी क्या है? प्रधानाचार्य का होता है। प्रधानाध्यापक जो है उचित मार्गदर्शन और प्रोत्साहन देना उनका ही काम है। और जो अभी हमने बात किया, बात की कि जो कुशलता से जो संसाधन है हमारे, उनको यूज़ करना भी प्रिंसिपल का ही काम है। अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल इस तरह से आप समझ सकते हैं कि सपोज़ कीजिए कि हम क्या कर रहे हैं, एक teacher हैं जो कि हाँ मैथ्स अच्छा पढ़ा सकते हैं, बट उनको आ, मतलब वो किसी और सब्जेक्ट के मीन्स मान लीजिए वो एसएसटी पढ़ाते हैं, लेकिन उनका साथ में उनका मैथ्स भी बहुत अच्छा है। लेकिन ये बात अगर प्रिंसिपल को नहीं पता है तो इसका मतलब प्रिंसिपल उन teacher को ज़रूरत पड़ने पर हो सकता है कि कभी ना हो उस school में या कुछ इस तरह की बात आ जाती है, और ख़ासकर गवर्नमेंट सेक्टर में, तो वहाँ पे अगर teacher को ना पता, प्रिंसिपल को ना पता हो कि मतलब प्रॉपर तरीके कि इनकी स्किल क्या है, स्किल सेट क्या है, तो उसे सही जगह पर यूज़ नहीं कर पाएँगे, ठीक है। तो प्रिंसिपल को एक स्किल सेट जो teachers का है वो भी पता होना चाहिए, और चाहे संस्थान के भीतर बाहर उचित प्रोत्साहन और माधुर्य सुनिश्चित करना भी प्रधानाध्यापक का ही काम होता है। प्रधानाध्यापक का एक काम ये भी होता है कि जो उसके अधीनस्थ हैं, जो उसके सबॉर्डिनेट्स हैं, नीचे जो काम करने वाले हैं, उनसे कुशलतापूर्वक कैसे काम लिया जाए, जैसे कि अभी मैंने बताया, और संगठन से वह प्रसन्न भी रहे। ध्यान ये रखे कि अगर आ, कोई भी इंसान school में है और वो संगठन से खुश नहीं है, तो इसका मतलब वहाँ पे प्रिंसिपल जो है, प्रधानाध्यापक जो है, वो ठीक से गाइड नहीं कर पा रहे हैं। तो ये काम करना भी क्या है, प्रिंसिपल का ही काम होता है। अब प्रैक्टिकलिटी में इन चीज़ों को हम लोग देखते नहीं हैं, लेकिन ये काम क्या होता है, प्रिंसिपल का ही बन जाता है। मानवीय संसाधन जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, उसमें हम देखें कि ह्यूमन रिसोर्सेज में कर्मचारी वर्ग, शिक्षक वर्ग, छात्र हों, प्रबंधन और अभि, अभिभावक हैं, इन सभी के बीच में एक अच्छा कोऑर्डिनेशन बनाना, एक सामंजस्य बनाना भी क्या है, प्रधानाचार्य का ही काम है। वह वैसे तो शिक्षक वर्ग का मुखिया होता है। देखिए शिक्षक वर्ग का क्या है, मुखिया होता है, लेकिन शिक्षक भी उसके नीचे क्या है, नीचे ही काम कर रहे हो, अधीनस्थों की तरह काम कर रहे होते हैं। और लेकिन जो उनका व्यवहार होना चाहिए, प्रिंसिपल का जो व्यवहार होना चाहिए, वो किस तरह का होना चाहिए, मित्रों और सहयोगियों की तरह ये काम उन्हें करना चाहिए। मीन्स उनके साथ में व्यवहार प्रधानाचार्य का इस तरह का ही होना चाहिए। और जो समस्या अगर उनके बीच में कोई भी, चाहे छात्रों के बीच हो चाहे शिक्षकों के बीच है, तो वहाँ पे प्रधानाचार्य से वो इजीली संपर्क कर पाए, इस चीज़ के लिए उन्हें आज़ादी मिलनी चाहिए। उसके बाद आता है कि विद्यालय में जो बाकी अभिभावक वर्ग है उनकी मीटिंग की व्यवस्था करना, उनके साथ जैसे बढ़ाना, ये भी प्रधानाचार्य का काम है। शिक्षा बोर्ड और प्रबंधन समिति से भी प्रबंध जो संपर्क करना है प्रधानाचार्य का काम होता है, जिससे कि चीज़ें स्मूथ चलती रहे। निर्देशन में प्रधानाचार्य की क्या भूमिका हो सकती है? शिक्षकों और अन्य कर्मचारियों को समय समय पर उचित निर्देशन देना और उनको गाइड करना भी क्या होता है, प्रधानाचार्य का ही काम होता है। तो यहाँ पर हम अब अब हमने देखा, थोड़ा सा इसकी समरी देख लेते हैं कि कौन कौन से उनके काम आ, होते हैं। निर्देशन कार्यक्रम हेतु उचित भवन, धन, समय की व्यवस्था करना, ये किसका काम है, प्रधानाचार्य का। छात्रों तथा अभिभावकों को निर्देशन सेवाओं से संबंधित संबंध में जानकारी प्रदान करना, विद्यालय के शिक्षकों को निर्देशन का को निर्देशन का महत्व, समस्याएँ और उद्देश्यों को समझाने में सहयोग प्रदान करना, विद्यालय में योग्य एवं कुशल निर्देशन कार्यकर्ताओं की नियुक्ति करना भी प्रधानाचार्य का काम है, उनके मध्य कार्य का वितरण करना और समय समय पर उचित प्रशिक्षण प्रदान करना, विद्यालय में निर्देश समिति का गठन करना। इसके अलावा जो जो भी कार्यक्रम होते हैं उनका नेतृत्व करना, संचालन करना, कार्यक्रम की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करना भी क्या होता है, प्रधानाचार्य का ही काम होता है। अब आ जाते हैं मूल्यांकन कार्य में। मूल्यांकन कार्य में प्रधानाध्यापक की भूमिका। मूल्यांकन प्रशासन का एक अभिन्न अंग होता है, क्योंकि जहां पे हम इवैल्यूएशन नहीं कर पाते किसी भी चीज का, चाहे वो इवैल्यूएशन का मतलब सिर्फ एजुकेशन एग्जामिनेशन से नहीं है।
ये हर पार्ट का क्या किया जाएगा, मूल्यांकन किया जाएगा। तो इसमें जो प्रधानाचार्य हैं, उनकी बहुत बड़ी भूमिका हो जाती है, जिससे कि कुशल नियोजन करना, संगठन करना और निर्देशन करना, ये तीन काम क्या होते हैं, प्रिंसिपल के बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अनेक स्तरों पर किया जा सकता है जो मूल्यांकन है। यहाँ पे शिक्षकों, कर्मचारियों और अन्य समितियों के मूल्यांकन के लिए प्रधानाध्यापक पर्यवेक्षण की सहायता लेता है, परंतु छात्रों के शैक्षिक मूल्यांकन के लिए उसे विद्यालय में मासिक, अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षाओं का आयोजन करना होता है। तो दो तरह के जो मूल्यांकन है वो आप लोगों ने देख लिया। यहाँ तो पर्यवेक्षण सुपरविजन होता है, जबकि जो बच्चों का मूल्यांकन करना है उसमें जो टेस्ट होते हैं, मंथली टेस्ट हो गए और हाफ़ ईयरली और एनुअल, इस तरह से मूल्यांकन प्रधानाचार्य करवाया, करवा सकते हैं या कर सकते हैं। अनुशासन की स्थापना प्रधानाध्यापक की भूमिका, तो एक उचित बात क्रिएट करना, जिसको एक एक तरह से प्रधानाध्यापक जो है वो टूल की तरह यूज़ कर सकते हैं एक अच्छे अनुशासन को क्रिएट करने के लिए, मींस डिसिप्लिन, अच्छा डिसिप्लिन क्रिएट करने के लिए प्रधानाध्यापक यूज़ कर सकते हैं। और एक अनुशासित वातावरण बनाने का कार्य भी प्रधानाध्यापक का ही होता है। विद्यालय में अनुशासन सुनिश्चित करने के लिए क्या-क्या काम करने पड़ते हैं उन पर हम देख लेते हैं। विद्यालय में अनुशासन समिति का गठन करना, एक तो अनुशासन समिति का गठन किया ही जाना चाहिए, उसका संचालन होना चाहिए, समय-समय पर उसके कार्यों का मूल्यांकन भी होना चाहिए। ठीक है, अगर हम कोई समिति बना रहे हैं उसका मूल्यांकन ना करें तो उसका कोई फायदा होता नहीं है। उसे छात्रों, शिक्षकों, कर्मचारियों से निरंतर संपर्क में रहकर समस्याओं का ज्ञान रखना, कि समस्याओं का सबसे पहले तो नॉलेज होना चाहिए प्रिंसिपल को, और फिर उसके बाद में समाधान खोजना, जिससे यहाँ जहाँ तक संतुष्ट हो पाए, संभव हो, उनको संतुष्ट भी रखा जा सके। क्योंकि इंसान जब तक, जब असंतुष्ट होने लगे, अगर आ, school में छात्रों का कुछ ग्रुप बन जाए और असंतुष्ट होने लगे तो उनको भी संभालना मुश्किल हो जाता है। शिक्षक असंतुष्ट हो जाए तो भी उनको संभालना मुश्किल हो जाता है। तो ये दो काम क्या होते हैं, शिक्षक प्रधानाचार्य के होते हैं कि वो सामंजस्य बिठा के रखे। छात्र संघ हो, शिक्षक संघ हो या कर्मचारी हो, सभी से क्या है, सामंजस्य बिठाना है। विद्यालय में अराजक तत्वों के उदय को रोकने के लिए निदानात्मक डायग्नोस्टिक नीति का पालन करना चाहिए। मीन्स हर जगह हमें क्या करना है, सबसे पहले डायग्नोज करना जरूरी है कि जो अराजक तत्व हैं वो किस तरह से बढ़ रहे हैं चीज़ों में, मतलब उनका, उनके पीछे जो रूट कॉज है वो क्या है। अगर हम रूट कॉज तक पहुँच जाते हैं तो आगे जाकर प्रिंसिपल को क्या होगा, उसमें हेल्प मिलेगी कि वो किस तरह से इस चीज़ को डील करें।
किसी अप्रिय घटना के घटित होने पर की स्थिति में उचित अवलोकन उन भी प्रिंसिपल का ही काम होता है और उस पर कार्यवाही करना भी क्या है, प्रिंसिपल का काम होता है। समय समय पर अनुशासनहीन तत्वों के विरुद्ध सख्त और दंडात्मक कार्यवाही करना भी प्रिंसिपल का ही कर्तव्य होता है। क्योंकि यहाँ पर जब हम अनुशासनहीन तत्व अगर इस लेवल पे हैं कि जहाँ पे उनके विरुद्ध सख्त और दंडात्मक कार्यवाही बढ़े तो भी क्या होना चाहिए, प्रिंसिपल को इस चीज के लिए तैयार रहना चाहिए या उनका ही काम है और इसमें वो सहयोग ले सकते हैं। जो school उनके सबॉर्डिनेट है उनका सहयोग ले सकते हैं या उनको निर्देशित कर सकते हैं। तो निर्णय लेने की बात करें तो एक मुखिया की, मुखिया के तौर पर वहाँ पर काम कर रहे होते हैं और छोटे बड़े निर्णय जो हैं वो सभी प्रिंसिपल को ही लेने होते हैं। नियोजन के स्तर पर कक्षाओं का विभाजन, पाठ्यक्रम, पुस्तकों, शिक्षकों के मध्य कार्य का विभाजन, इसके अतिरिक्त विद्यालय में क्रियाकलापों संबंधित सारणी, कर्मचारियों का अवकाश, वेतन, छोटी-छोटी बातों पर प्रधानाचार्य का निर्णय ही सबसे महत्वपूर्ण होता है। उन्हीं को लेना है क्योंकि leadership के जो प्लेस है वो school में किसके पास है, प्रधानाध्यापक के पास ही होता है। तो जनरल चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें जनरल हैं आप लोगों के लिए, वो आप लोग जनरल का सेंस, जनरल कहने का सेंस ये है कि आप अगर थोड़ा बहुत भी सोचेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये चीज़ें इनसे रिलेट करती हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो हमारे माइंड में नहीं होती है और हमें लगता है कि ये प्रिंसिपल का काम नहीं है, लेकिन अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमें वो चीज़ें पता होनी चाहिए। संकट की स्थिति में या समस्या अगर कोई उत्पन्न हो जाए तो यहाँ पर प्रधानाध्यापक के पास निर्णय शक्ति होनी चाहिए। जो डिसीजन पावर है, डिसीजन मेकिंग पावर है, वो बहुत ज़रूरी होती है प्रधानाध्यापक के पास। ठीक है, अगर नहीं है तो फिर वहाँ पर जो समस्या है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर हम उसे टालने की कोशिश करें तो और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए बहुत ही अच्छी एक स्थिति का अवलोकन करना और उसके लिए उपाय बताना, ये क्या है, शीघ्र समस्या का समाधान ढूंढना, ये सारी चीज़ें प्रिंसिपल का ही काम है। निर्णय लेना एक प्रशासक के रूप में। अब देखिए कई बार ये होता है कि सपोज कीजिए कि किसी कक्षा में आ, कोई चीज़ हो जाती है तो वहाँ पे अब निर्णय कौन लेगा, मीन्स जो फाइनल निर्णय होगा, अगर वो इतनी बड़ी प्रॉब्लम है तो वहाँ पे प्रधानाध्यापक को ही निर्णय लेना होता है। school की जो प्रतिष्ठा होती है, विकास होता है, छात्रों का भविष्य है और उनका विकास है, सभी कुछ प्रधानाध्यापक के कुशल निर्देशन पर ही क्या होता है, निर्भर करता है। अब आर्थिक प्रबंधन के रूप में प्रधानाध्यापक की भूमिका देखते हैं। आर्थिक संसाधनों का भी क्या है, अगर अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन ना हो तो वहाँ पे प्रधानाध्यापक एक तरह से हम उनको सक्सेसफुल नहीं बोलेंगे तो उन्हें क्या करना है, छात्रों की जो फीस है, शिक्षा बोर्ड से प्राप्त अनुदान है उसकी उचित रूप से छात्रों की शिक्षा की और विद्यालय की प्रगति और विकास में लगाना, आर्थिक संसाधनों का लेखा जोखा रखना, ये भी इंपॉर्टेंट काम है, ये प्रधानाध्यापक के कर्तव्यों में से एक है। अब यहाँ पे देखिए आर्थिक संसाधनों का लेखा जोखा रखना, कई बार हमारे दिमाग में ये आएगा कि ये तो ऑफिस का काम है, ठीक है, या क्लरिकल डिपार्टमेंट का काम है, लेकिन अगर हमारे पास ऑप्शन आता है प्रधानाध्यापक का तो वो प्रधानाध्यापक का कर्तव्य है। मीन्स वो करवाएँगे, अपने सबॉर्डिनेट से करवाएँगे, बट करना उन्हीं का काम होता है। विद्यालय के कार्यों गतिविधियों में के संचालन में कोई रुकावट ना आए, इसके लिए विद्यालय की आय के साधन भी बनाने होते हैं। अब देखिए कहाँ कहाँ से यूज किया जा सकता है, बोर्ड से, और आ, कुछ अगर संस्थाएँ हैं हमारे आसपास, तो विद्यालय के आसपास जो संस्थाएँ काम कर रही होती हैं उनसे भी हम क्या कर सकते हैं, अनुदान ले सकते हैं, बोर्ड से अनुदान ले सकते हैं। और प्रबंधन समिति को विद्यालय की आवश्यकता से अवगत कराना भी प्रधानाध्यापक का उत्तरदायित्व तो होता है। आर्थिक संसाधनों को किस प्रकार उचित और उपयुक्त तरीके से प्रयोग करना है और जिससे कि श्रेष्ठतम रूप से क्या हो सकता है, विद्यालय हित के लिए उसको यूज किया जा सकता है। प्रधानाध्यापक को विद्यालय की आय और व्यय का अभिलेख भी रखना होता है, ठीक है। इसके बाद समितियों और विभागों को दिया गया धन उचित रूप से प्रयोग करना और इसका अथवा नहीं, इसका निरीक्षण, मतलब कैसे उस धन का यूज हुआ है उसका निरीक्षण भी प्रधानाध्यापक को करना होता है। ऑडिट करवाना भी प्रधानाध्यापक और वह बोर्ड और प्रबंधन समिति के प्रति होता है, तो ऑडिट करवाना भी क्या है, प्रधानाध्यापक का काम होता है। अब यहाँ जितने कर्तव्य बताए गए हैं उसके लिए जो प्रधानाध्यापक है वो एक प्रभावी व्यक्तित्व का स्वामी होना चाहिए। मीन्स उसकी जो पर्सनैलिटी है उसमें एक करिश्मा होना चाहिए, कैरिज्मेटिक प्रिंसिपल होना चाहिए, एक पर्सनैलिटी होनी चाहिए, तभी वो ये सारे काम कर पाते हैं। अदरवाइज उसका जो खामियाजा है वो school को भुगतना पड़ता है। अब एक बार हम थोड़ा सा इसको शॉर्ट में देख लेते हैं, जो जो चीज़ें हमने देखी हैं। विद्यालय के कुशल संचालन के लिए क्या होना चाहिए। प्रधानाध्यापक एक अच्छा शिक्षक होना चाहिए, एक अच्छा नेता होना चाहिए और उच्च योग्यताओं वाला व्यक्ति होना चाहिए। उसके अलावा अगर हम आ जाते हैं तो उनके एक कुशल मार्गदर्शक भी होना चाहिए। साथ में उसे जितने उसके कार्य और कर्तव्य हैं उनको पूर्ण करने के लिए व्यावसायिक रूप से भी दक्ष होना चाहिए। व्यावसायिक रूप से क्या होना चाहिए, उसे दक्ष होना चाहिए, मीन्स प्रोफेशनली उनके पास ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। एक उच्च कोटि के का विद्वान होना चाहिए, उनको बहुत अच्छे तरीके से हर चीज़ का knowledge होना चाहिए जिससे वो सिस्टम संचालन कर पाए। और एक सुदृढ़ और प्रगतिशील शिक्षा दर्शन भी होना चाहिए। अगर प्रधानाचार्य के पास में एक शिक्षा दर्शन नहीं है तो school को प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाएंगे।
नहीं चला पाएँगे। तो होपफुली आपको प्रधानाचार्य के जो है वो समझ में आ गए होंगे। आप इसे एक दो बार देखिए और एक दो बार पढ़ के अपने जितने कीवर्ड्स हैं उन्हें लिख लीजिए और आप लोगों को का ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।